यहां ओफिस में आप ले सकते हैं नीन्द किन्तु एक शर्थ पर आज हम आपको एक ऐसे ओफिस के बारे में बताएंगे जिसे जानकर आप हैरान रहाँ जाएंगे दरसल हम जिस ओफिस की बात कर रहे हैं वो जापान में है यहां आपको नींद लेने की पूरी इजाज़त है किन्तु इस काम है तु आपको एक शर्प मानी होगी कि आपको नींद लेते हुए ओफिस में ही रहना होगा जानकारी के मताबिक कारे के घंटे कुछ ज्यादा ही होते हैं जिसकी वज़ए से अधिकतर लोग रात में सिर्फ अच्छे घंटे की ही नींद ले पाते हैं यहां जब भी कोई नींद लेता हुआ पाया जाता है तो ऐसा माना जाता है कि वो कारे करके ठक गया है बतादें की ओफिस में नींद लेने का चलन तब प्रारंब हुआ जब युद्ध के पस्चात इस देश को आगे ले जाने है तुछ लोग काफी मेहनत कर रहे थे यहां पर ये बात आम हो गई है कि लोग कार्या मीटिंग में नींद ले रहे हो किन्तु कैम्बरेज युनिवर्सिटी के स्कॉलर डॉक्टर ब्रिगेड स्टिगेर में जापानी संस्कृती पर काफी अधियन किया है जिस पर ये कहा कि कौन नींद ले सकता है